Welcome everyone, आज मैं आपको करवाने वाला हूँ एक बहुत ही छोटा सा intro और वो है introduction to memory management in operating system. ये बहुत ही छोटा सा टॉपिक होने वाला है। इससे पहले कि मैं इसके कोर कॉन्सेप्ट स्टार्ट करूँ, एक छोटा सा ब्रीफ ओवरव्यू अब मैं आपको दे दूँ कि Memory Management होती क्या है और हमें Memory Management की ज़रूरत क्यों है, और थोड़ी सी पार्टीशनिंग स्कीम के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ऑफ कोर्स जो आपके कोर कॉन्सेप्ट्स हैं वो मैं बाद में शुरू करूँगा, तो ये लेक्चर जो है उतना बड़ा नहीं होगा, बट अगेन थोड़ा सा जो ओवरव्यू है वो बड़ा ज़रूरी है। तो शुरुआत में करूँगा अ प्रोग्रामर्स ड्रीम से। तो याद रखिए जो भी हम Operating System में बात कर रहे हैं वो सिर्फ एक ही पर्सन के लिए कर रहे हैं, वो है प्रोग्रामर जो उसको एक्चुअली में प्रोग्राम करने वाला है। तो प्रोग्रामर्स ड्रीम क्या है? प्रोग्रामर का ड्रीम है कि हर प्रोग्रामर ये चाहता है कि उसके लिए कंप्यूटर के अंदर एक प्राइवेट, यानी कि ताकि कोई और उसको यूज़ ना कर सके, इनडेफिनेटली लार्ज यानी कि बहुत बड़ी मेमोरी, इनफाइनाइटली फास्ट मेमोरी और ऐसी मेमोरी जो नॉन वॉलेटाइल हो, ऐसा वो चाहता है। और लास्ट में वो ये चाहता है कि वो मेमोरी जो सस्ती भी हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम जानते हैं कि ऐसी चीज़ जो है अभी भी ड्रीम ही है और प्रोग्रामर को ये सारी चीज़ें एक साथ मिलती नहीं है। तो हमारे पास जो चॉइसेस है वो क्या-क्या है? तो अगर आपको याद हो जब मैंने आपको एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट लेक्चर करवाया था कंप्यूटर फंडामेंटल में, जो था मेमोरी हायरार्की के बारे में। तो मेमोरी हायरार्की में हमारे पास आपको जानते हो कि डिफरेंट स्पीड, साइज़ और कॉस्ट वाली मेमोरी जो है एग्जिस्ट करती है। हमारे पास बहुत ही एक्सपेंसिव और बहुत ही छोटी और बहुत ही फास्ट मेमोरी है जैसे कि रजिस्टर्स, और बहुत ही बड़ी और बहुत ही स्लो चीप मेमोरी है जैसे कि हार्ड डिस्क। तो ये जो हायरार्की है, जैसे मैंने आपको बताया था उसमें भी कि स्पीड, कॉस्ट और साइज़ पे डिपेंडेंट है। अगर आपके पास कोई मेमोरी है जो बहुत ही ज़्यादा फास्ट चलती है, ऑफ कोर्स वो बहुत ज़्यादा स्लो भी हो, सॉरी वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी होगी और उसका साइज़ भी छोटा होगा। अगर आपके पास कोई सस्ती मेमोरी है तो उसकी स्पीड भी कम होगी पर आपको साइज़ भी बड़ा मिलेगा। तो ये एक ट्रेड ऑफ है जो आपको करना पड़ता है क्योंकि करंट टेक्नोलॉजी ही ऐसी है। तो क्वेश्चन ये उठता है कि Operating System में मेमोरी मैनेजर की ज़रूरत है या नहीं है। आप जानते हो कि वैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि Operating System का एक बड़ा इंपॉर्टेंट काम होता है मेमोरी को मैनेज करने का। तो उसका काम ये है कि जो जो मेमोरी जो यूज़ में है उसको देखना और उसको ट्रैक करना, और जब आपकी प्रोसेसेस को मेमोरी की ज़रूरत पड़ेगी तो उनको वो चीज़ अलॉट करनी, और जब वो उस मेमोरी को यूज़ कर लेंगे तो उस मेमोरी को वापस क्लेम कर लेना। ये बड़ा इंपॉर्टेंट काम हो जाता है। तो बात मैं करूंगा मेमोरी एब्स्ट्रैक्शन की। तो मेमोरी एब्स्ट्रैक्शन का मतलब है, एब्स्ट्रैक्शन का मतलब होता है process of hiding details of from users, यानी कि एक ऐसा मैकेनिज्म जहां पे आप यूज़र से चीज़ों को छुपा लेते हो। मेमोरी एब्स्ट्रैक्शन का मतलब है ऐसी टेक्निक को यूटिलाइज करना कि यूज़र जो है डायरेक्टली मेमोरी के बारे में कुछ भी चीज़ें बता ना पाए। आ, लेकिन क्वेश्चन यही उठता है कि क्या हमें मेमोरी एब्स्ट्रैक्शन की ज़रूरत है या नहीं है।
चलो मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि हम डिसाइड करते हैं कि हम कोई एब्स्ट्रैक्शन यूज़ नहीं करेंगे। हमारे पास Operating System इस तरीके से बनाया गया है, हमने ऐसा बनाया है कि वो किसी भी टाइप की मेमोरी एब्स्ट्रैक्शन जो है उसको यूटिलाइज नहीं कर सकता है। तो इसका मतलब ये है कि यूज़र जो है डायरेक्टली सारी मेमोरी को देख सकता है और पॉसिबली उन मेमोरी पे रीड और राइट भी कर सकता है। लेकिन इस सिचुएशन के बड़ी सारी प्रॉब्लम्स है। प्रॉब्लम क्या है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि एक यूज़र जो है ईजिली दूसरे प्रोग्राम की मेमोरी को राइट कर सकता है और सबसे बुरी बात यह हो सकती है कि वो जिस मेमोरी को ओवरराइट करने वाला है वो Operating System की भी हो सकती है। तो ऐसी सिचुएशन बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, अगर आप कोई एब्स्ट्रैक्शन यूज़ नहीं कर रहे हो तो हमें Operating System को किसी तरीके से प्रोटेक्ट करना पड़ता है। तो उसके हम दो तीन मैकेनिज्म जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो पहला मैकेनिज्म ये है कि हम क्या करते हैं, Operating System को रैम पे रख सकते हैं और आपके प्रोग्राम जो हैं वो उसको हम आपके सेकेंडरी स्टोरेज पे रख सकते हैं, या फिर एटलीस्ट एक ऐसे पोर्शन में रख सकते हैं जो कि रैम के सॉरी उस पार्ट में जहाँ पे Operating System नहीं है। दूसरा आपके पास तरीका है कि आप Operating System को रोम पे रख लीजिए ताकि यूज़र जो है राइट ही ना कर पाए उसके ऊपर, क्योंकि रोम जो है रीड ओनली होती है। और तीसरा आपके पास है कि क्यों ना जो क्रिटिकल पोर्शन है Operating System के, स्पेशली जो डिवाइस ड्राइवर्स होते हैं उनको आप सेपरेट आउट कर लो रोम में, और बाकी का जो Operating System है उसको आप रैम में रख लो ताकि आप क्रिटिकल कंपोनेंट्स को ओवरराइट ना कर सको। लेकिन